हेलो एवरीवन, आज है फोर्टीन जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Zomato के बारे में। देखिए, Zomato के शेयर में आज तकरीबन साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट देखने को मिली, सेवेंटी फोर रुपीज़ पर आ चुका है, लेकिन इससे पहले के लगातार आठ दिनों से ये तेज़ी दिखा रहा था, आज गिरावट आई है। बातचीत करेंगे वीडियो में Zomato को लेकर कि गिरावट की वजह क्या है, लॉन्ग टर्म का आउटलुक क्या हो सकता है और कंपनी में अभी क्या चल रहा है। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सेवेंटी फोर रुपीज़ का शेयर है Zomato का, साढ़े पाँच परसेंट की आज गिरावट आई है। पिछले एक महीने में अगर आप देखो तो सत्रह परसेंट का अभी भी ग्रोथ है। जैसे कि मैंने कहा लगातार ये भाग रहा था, सिक्सटी थ्री रुपीज़ से लगातार भाग के सेवेंटी एट पे पहुंचा और आज गिरावट आई है। और हो सकता है कि शायद कुछ दिनों की गिरावट रहे यहाँ पर, लेकिन दोबारा भागने के लिए तैयार होगा। क्योंकि देखो Zomato अभी क्या कर रहे हैं, Zomato अभी प्रॉफिटेबल की तरफ बढ़ रहा है और इसीलिए इनके रेवेन्यू में थोड़ा बहुत झटके लगेंगे। आज की गिरावट की जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि कंपनी ने एक बड़ा बिजनेस जो है उसको शट डाउन किया है। यहाँ पर अगर हम बात करें जाए, डी रजिस्टर किया है, ये कह लो आप यहाँ पर। तो देखिए आज गिरावट देखने को मिली है तकरीबन साढ़े पाँच परसेंट की, और देखा जाए तो the decline today came after Zomato inform the stock exchanges last night that its step down subsidiary Zomato Australia private limited, जो ऑस्ट्रेलिया में है, हैज़ बीन डी रजिस्टर्स, जो इफेक्टिव हो गया है इलेवन जून दो हज़ार तेईस से। तो भैया उन्होंने अपनी जो सब्सिडरी थी उसको डी रजिस्टर कर दिया है, जो जिसकी लोकेशन थी ऑस्ट्रेलिया में। और आपको बता दें कि इससे पहले the company has announced earlier on March thirty first that the liquidation process of the subsidiary along with its New Zealand subsidiary, उसकी भी शुरुआत इकतीस मार्च से हो चुकी है। देखो Zomato ने अपना बिजनेस बहुत ज़्यादा फैला के रखा था अलग-अलग देशों में भी, तो उसको धीरे-धीरे क्या कर रहे हैं, डी रजिस्टर कर रहे हैं या फिर लिक्विडेशन प्रोसेस है वो शुरू हुआ है तो यहाँ पर कर रहे हैं। अब देखिए Zomato said that neither of the subsidiary has any active business operations. Besides, they were not material subsidiaries of Zomato, so the dissolution wouldn't affect any revenue of the food tech giant. उनका ये कहना है कि देखो भैया जो भी है वो कोई उतनी मटेरियलाइज सब्सिडी नहीं थी जिससे Zomato के रेवेन्यू में कोई उतना बड़ा, अ, ए, जो अफेक्ट है वो हमें देखने को मिले, तो ये ज़रूर है। As per the Zomato's red herring prospect, Zomato Australia private limited has had a royalty income of five point three lakh in a year ended March thirty first. तो जो रॉयल्टी से जो इनको आ रहा था वो मुश्किल से साढ़े पाँच लाख रुपये आ रहा था इनको, ठीक है, तो उतना बड़ा नहीं था यहाँ से इनका रेवेन्यू। अब देखिए Zomato has taken several restructuring measures over the last few quarters in its bid to turn profitable. देखो Zomato चाहता है कि भैया जल्द से जल्द प्रॉफिटेबल हो सक, मतलब हो सके, और इसलिए उन्होंने किया भी क्या, जिस इवन भारत में भी जिस शहर में उनका बिजनेस नहीं आ रहा था उनको भी उन्होंने बंद किया। तकरीबन 225 जैसे शहरों में Zomato ने अपनी सर्विसेज बंद करी हुई है। In March this year the liquidation the liquidated Zomato Ireland Limited Jordan, another step down subsidiary based in Jordan. तो अलग अलग जगह हो ये हो रहा है, ठीक है। इवन अगर आप देखो in UAE where Zomato used to operate in partnership with Kuwait Kuwait based food delivery app Talabat, the company discontinued rendering service in November last year. इसके अलावा भारत में भी 225 जैसे जो शहर थे जहां से उनका परफॉर्मेंस ठीक नहीं था, वहां से भी उन्होंने एग्जिट किया हुआ है। तो देखो कंपनी कोशिश कर रही है, और देखो मैं कह रहा हूँ कि बहुत ही अच्छा स्टेप है, ठीक है, बहुत ही अच्छा स्टेप है कि जहाँ से नहीं हो रहा है वहाँ पे फालतू में पैसा और वक्त बर्बाद क्यों करें। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो ब्रोकरेज हाउस की भी कुछ कमेंट्री है, लेकिन उससे पहले जो कंट्रोवर्सी अभी चल रही है Zomato को लेकर, तो यहाँ पर एक अपडेट ये भी है कि Zomato gets government panel notice after कचरा एड रिपोर्ट। अभी उन्होंने एक नया ऐड निकाला है, कचरा का एक नया ऐड निकाला हुआ है, जिसको लेकर अगर आप देखो तो काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी छिड़ी हुई है। और अभी इन्होंने अपने उस ऐड को पुल बैक भी कर लिया है, लेकिन कंट्रोवर्सी तो चल रही है इसको लेकर। यहाँ पर अगर आप देखने की कोशिश करो तो Zomato में आज तेज़ी, मतलब पिछले कुछ दिनों से बढ़िया रफ्तार थी। अब ब्रोकरेजेस यहाँ पर क्या कह रहे हैं तो वो भी जानना ज़रूरी है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आज के दिन में जो गिरावट की वजह थी वो यही थी कि भैया जो उनकी सब्सिडी ऑस्ट्रेलिया में थी उससे उन्होंने स्टेप डाउन किया, वो वो डी रजिस्टर किया हुआ है। वो एक सबसे बड़ी यहाँ पर वजह थी आज की इस गिरावट की। लेकिन उसके अलावा अगर कंपनी में ब्रोकरेजेस की देखें तो five brokerages has given buy call suggesting target price of one zero five, एक सौ पाँच रुपये का है यहाँ पर। On a weekly chart Zomato has formed a double bottom pattern and successfully broken above its neckline as seventy five rupees का जो लेवल है वो। This breakout indicate the positive trend in the stock price presenting the opportunity for potential upwards. अब यहाँ पर जो एनालिस्ट है वो इंडिकेट करते हैं कि एटी थ्री नब्बे रुपये का लेवल भी यहाँ पर अचीव हो सकता है, ये एक्सिस सिक्योरिटीज़ का कहना है। कोटक का कहना है नाइन्टी फाइव रुपीज़ का टारगेट है उनका। नुवुमा इंस्टीट्यूशनल की अगर हम बात करें तो उनका टारगेट नाइन्टी फोर रुपीज़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। और साथ में उन्होंने कमेंट्री में ये भी कहा है कि we expect Zomato to maintain its market leadership in the food delivery segment. Zomato's relaunch of its gold membership plan should bring back growth. Meanwhile, the improved profitability is a clear demonstration of the operating efficiencies playing out. और ये उनका कहना है कि भैया जो Zomato गोल्ड लॉन्च किया मेंबरशिप वो उनको हेल्प करेगा ग्रोथ में। इसके अलावा जो प्रॉफिटेबल की तरफ बढ़ने के जो उन्होंने प्लान्स हैं वो भी उनको अच्छे लग रहे हैं। जेएम फाइनेंशियल का टारगेट एक सौ पाँच रुपये का, एम की फाइनेंशियल का टारगेट है यहाँ पर नब्बे रुपये का। तो देखा जाए तो जो ब्रोकरेज हाउसेस है उनकी कमेंट्री यहाँ पर पॉजिटिव है। Zomato को लेकर अगर हम देखें तो पिछले एक साल में इसका ग्राफ अगर आप देखोगे तो साढ़े पाँच परसेंट की तेज़ी है। अब देखिए गिर गया था ये, बहुत बड़ी गिरावट थी, चालीस रुपये के करीब पहुंचा, तेज़ी आ गई थी यहाँ पर, दोबारा से ये गया सेवेंटी टू सेवेंटी थ्री पर, वापस गिरा था ये, और उसके बाद अगर आप देखो तो बहुत बड़ी तेज़ी आई यहाँ पर लम। और देखो ये ऐसी तेज़ी बीच बीच में आती रही है, आपको बता दें यहाँ पर बीच बीच में ऐसी तेज़ी आती रही है। डेढ़ सौ रुपये, एक सौ पचपन रुपये से गिरकर ये नीचे आया था, तेज़ी बनी, गिर गया, वापस अच्छी तरह भाग रहा ज़रूर है ये। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो चीज़ मुझे Zomato में खटक रही है वो ये है कि इनके अर्ली इन्वेस्टर्स, अगर आप Zomato में देखने की कोशिश करोगे तो Zomato में जो होल्डिंग है, शेयर होल्डिंग पैटर्न है, 54.60% कितने के पास है, एफ आई एस के पास है। और देखो अभी पता है, चाहे हम पॉलिसी बाज़ार की बात करें, Zomato की बात करें, पेटीएम की बात करें, नायका की बात करें, इन अर्ली जो कंपनियां हैं ना, जो न्यू एज कंपनी कह लो आप इसको, यहाँ पर अर्ली इन्वेस्टर बहुत ज़्यादा है। तो जब भी शेयर में कोई बढ़िया बाउंस बैक आता है वो भैया भरे रहते हैं अंदर से शेयर को बेचने के लिए और बड़ा ऑर्डर लगाते हैं बेचने का, फिर वापस से गिरावट आ जाती है। ये चीज़ हम पेटीएम में देख चुके हैं, लेकिन फिर भी पेटीएम अभी काफ़ी अच्छी रफ्तार पकड़ रहा है, उम्मीद करते हैं कि वो देखने को मिले। लेकिन Zomato में मैं मान के मैं मतलब शायद हो सकता है ऐसा, अनलेस एंड अनटिल Zomato भैया प्रॉफिटेबल बहुत जल्दी हो जाए। और देखो यार जो इन्वेस्टर्स है ना, जो अर्ली इन्वेस्टर्स है, वो इसी बात का वेट कर रहे हैं कि जैसे ही कंपनी प्रॉफिटेबल हो, जैसे ही एक बड़ी रफ्तार हमें देखने को मिले, वो सेल को दबा देंगे वहाँ से, वो अपने शेयर्स को बेचने के लिए रख देंगे। ये मेरा मानना है, ठीक, ये मेरा अजम्पशन है, बाकी आप अपने हिसाब से सोच सकते हो। यहाँ पर six point forty percent mutual fund के पास है, one point sixty three percent other domestic के पास है, रिटेल और अदर की मिलाकर thirty seven point thirty six percent की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 7.40% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। Zomato में आज वॉल्यूम बहुत अच्छे थे, आठ करोड़ इकतीस लाख से भी ज़्यादा क्वांटिटी में आज शेयर ट्रेड होते हमें नजर आए। इतना ही नहीं, अगर हम बात करें जाए तो according to money control user hundred sorry ten percent लोग कह रहे हैं कि बेच दो, एट्टी परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो और टेन परसेंट लोग कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड करो। कंपनी में अगर आप देखोगे तो डिविडेंड तो भूल जाओ कि पे करेगा, लेकिन रेवेन्यू बहुत अच्छा आया है 2023 में, आप देखो तो बहुत तेज़ी से बढ़ा है, ग्रोथ काफ़ी अच्छा आया है, 4,700 करोड़ का इनका रेवेन्यू रहा है। और जहाँ तक बात करें प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट में अभी अगर आप देखोगे यहाँ पर तो कुछ बड़े डिक्लाइंस हमें हमें यहाँ पर देखने को मिले ज़रूर थे। और एक्चुअली 116 करोड़ का प्रॉफिट मेरे हिसाब से उतना ज़्यादा नहीं आया है इनको, क्योंकि अगर हम बात करने जाए क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस की बात करें तो लगातार पिछले चार क्वार्टर में लॉस ही आया है इन्हें। 186 करोड़ का लॉस, 251 करोड़ का लॉस, 347 करोड़ का लॉस और 188 करोड़ का लॉस। तो अभी भी ये जो नंबर्स आपको मनी कंट्रोल में दिख रहा है प्रॉफिट का वो है नहीं, एक सौ सोलह करोड़ नहीं है, बल्कि हर क्वार्टर में इन्होंने बड़ा बड़ा लॉस ही किया है। लेकिन फिर भी लास्ट क्वार्टर में अच्छी बात यह है कि लॉस कम हुआ है और उम्मीद करेंगे कि अभी और लॉस कम हो और कंपनी एबिटा पॉजिटिव एक्चुअली में हो चुकी है, अगर हम इसके ब्लिंकिट वाले लॉसेस को यहाँ पर काउंट ना करें। लेकिन डेफिनेटली मैं मान के चला हूँ कि धीरे धीरे जो है वो चीज़ें बेहतर होती यहाँ पर चली जाएगी। और Zomato के बारे में जहाँ तक अगर मैं बात करूँ, मुझे पसंद है ये कंपनी, लेकिन सही प्राइस अगर इसका मिले तो। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हो, जब तक ये आपको पचास के नीचे मिल रहा था, कई सारे मेरे videos थे कि हाँ खरीदारी कर लेना कर लेना कर लेना, तेज़ी आ जाएगी यहाँ पर। लेकिन अभी जिस प्राइस पे है सत्तर से अस्सी लेवल, सत्तर से अस्सी रुपये का जो लेवल है, मुझे लगता है कि वो एक प्रॉफिट टेकिंग का लेवल रहेगा और इसीलिए मैं इस रेंज पर एंट्री करना अभी पसंद नहीं करूंगा। हाँ, अगर यहाँ से करेक्शन आता है दोबारा, अगर ये आपको साठ से पैंसठ की रेंज में दिखता है तो शायद वहाँ पर बाइंग के मौके बन सकते हैं। ये मेरा मानना है, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Zomato के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.